नमस्कार आप देख रहे हैं अंदिशक न्यूस अंदिशक न्यूस आपके संगहश का साथी वैलकम टू माई चैनल साथी यहां पर एक बिग ब्रिकिंग न्यूस अंदिशकों के लिए है अंदिशक मांदे 17,000 को लेकर कोट केस अपटेट है बड़ी खुर्स अपडिक सुनाने से पहले आपसे एक छोटा से निवेदन अगर चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बैल अकेंड प्रेस कर लें ताकि अर नोटिफिकेसमेंट तक पहुँच जाए तो साथ यहाँ पर यूपी अंदुशकों को मिली है हाई कोट इलावाद डवल बेंच से बड़ी राहत अंदुशक डवल बेंच में चल रहा मादे 17,000 का मामला सुरक्षित रख लिया है कोट ने सीजे कोट ने मामले को सुरक्षित रखते हुए का है कि जल्द इस पर आदेश जारी किया जाएगा निरने लिया जाएगा जैसा कि आप सभी जानते हैं कल माननी है डॉक्टर एपी सिंग साब नहीं पहुँच पाये थे इलावाद आज वो मौजूद थे और मामले की सुनवाई हुई बवपरतिशित मांदे 17,000 के मामले में आ आज सीजे साब वा जेजे मुनीर ने आज संपूर सुनवाई के बाद फैसला सुरक्षित रख लिया है और अदिकतम 90 दिन सुरक्षित रखा जा सकता है इन दिनों में कभी भी फैसला सुराया जा सकता है विदिक टीम वा समस्त अंतुशक उत्तर प्रदेश की तरफ से सु समस्त अंतुशक उत्तर प्रदेश इस समय आभार व्यक्त कर रहे हैं रॉक्तर एपी सिंग साब का और समस्त अंतुशक लीडर्स का जिन्हों ने अपना तन मन धन लगा कर इस मामले को यहां तक लाए हैं और लगतार पांस साल के बाद एक बड़ा ये फैसला कहा जा सकता ह एक बड़ा मामला जिसे सीजे कोर्ट ने डवल बेंच में सुरश्चित रख लिया है अब मीत यही की जाएगी कि मामला हमारा बरकरार रहे जो कि हमारा सिंगल बेंच में सुनाय गया था मांदे 17,009 परसेंट व्याज के अंदुशक वो दिया जाए और वही आदेश भी आ अने मात्रम